ऐसी अपील की जिसके बाद सियासत सुलग गई है तेजसी आदब ने यहां कहा कि अगर बीमा भारती नहीं तो आप एंडिये को वोट कर दीजे लेकिन पपूई आदब मन्सूर नहीं है अब तेजसी आदब के इस बयान पर पपूई आदब ने परटवार किया है पपूई दस साल आरजेदी के एंपिरे तब भी तीमेजर नहीं है तो मैं पहले ही कहा हूँ कि इंडिया और इंडिये पोशी सिमाचल में मिले हुए हैं और यह गहरी साजी से है बिहार की सबसे होट सीट बनी पूर्णिया में इस सियासी बारा हाई है तेजस्वी यादब और पपू यादब के भी सियासी लड़ाई तीज हो गई है बयानों के तीर चल रहे हैं सो वार को तेजस्वी यादब ने यह कहकर सियासी हलचल मचा दी की या तो आप बीमा भारती को जिताए या फिर एंडिये प्रत्याशी को ही चुन ले तेजस्व के इस बयान से सियासी खलवली मच गई अब पपू यादब ने मोर्चा खोलते हुए देजस्वी यादब पर जोड़दार वार किया है पपू यादब को बीजेपी की बी टीम बताने वाले देजस्वी यादब को पपू यादब ने एंडिये से मिले होने का आरोप लगा हैं और यह गहरी साजी से इंडिया गटमंधन को परमजोर करने का कॉंग्रेस को हराने की एक बड़ी साजी से और अभी भी वक्त है कॉंग्रेस को पुनर विचार करनी चाहिए कि क्या इस तरह के ब्यान के बाद कॉंग्रेस के देजस्वी के बयान के बाद पपु यादब ने एक पर फिर कॉंग्रेस से अपने फैसले पर विचार की अपील की है पपु यादब ने देजस्वी से पूछा है कि जब वो इतने साल आरजेडी के साथ रहे तो बीजेपी की बी टीम नहीं थे आज वो कैसे बीजेपी की बी टीम हो गए और अभी भी वक्त है कौंग्रेस को पुनर विचार करनी चाहिए कि क्या इस तरह के बियान के बाद वांडेस के लीडर के निरने पर असर नहीं पड़े वह ही तेजस्वी के बियान के बाद सियासत थमने का नाम नहीं ले रही है तेजस्वी के बियान के बाद आरजेडी इस सफाय देती फिर रही है किसी व्यक्ति से किसी को डर नहीं है हम से देश बचाना चाह रहे हैं इसलिए तेजस्वी जी नहीं ऐसी बात कही कि आप देश को बचाने के लिए वोट करिए इंडिया गडबंधन को आप संबिधान बचाने के लिए इंडिया गडबंधन को वोट करिए तेजस्वी जी यह पुर्णिया से ही तेजस्वी और पप्पू यादब की सियासी लड़ाई का बड़ा अखारा बन गई है ये लड़ाई दोनों की राजनेतिक महत्वा कांग्छा की है सियासी युद्ध के मैरान में सब कुछ दाव पर लग गया है न्यूज 18 के लिए पुर्णिया से कुमार प्रविन की रिपोग्ट कटियार के आजब नगर थाना शित्र में नेता प्रदीपक्ष तेजस्वी आदब ने जनसभा की तेजस्वी आदब के साथ वी आएपी सुप्रीमो मुकेश सहनी भी मौजूद रहे जनसभा के दुरान तेजस्वी आदब और मुकेश सहनी ने इंडिकट बंदन की मुदवार तारीक अनवर के पक्षमे वोट की अपील की तेजस्वी आदब ने किन सरकार पर जम कर हमला बोला और साथी तारीक अनवर की जीत निश्वित होने का दावा किया आपको यह प्रत्याशी बनाया है और आप सब लोगों से यही अपील है कि एक एक वोट जो है तारीक साहब को पंजे के निशान पर हाथ के निशान पर वोट दे करके विज़ाई बनाने का काम करें समराज चोधी के खिलाफ रोहिनी आचारिया के बयान पर बवाल मचा हुआ है चुराक पासवान ने हमला बोलते वे कहा कि आरजडी का कल्चर यही है इन लोग को ऐसी भाषा करने के आदी हो गया है जनता देखी रही है सब इस तरीके के आरोप प्रत्यारोप इतना ज्यादा विक्तिकत हो के बहराल सब जनता देख रही है बाई अब उस महिला है अब उनके बारे में हम क्या ही बोले अगर वो इस तरीके की बाते कर रही है तो उनके बारे में हम क्या ही बोले